इस्राइल ने हिजबुला के कई कमांडरों को धीर करने के बाद अब लेबनान में इसके खुफिया हैटक्वाटर को भी उड़ा दिया है बेरूत में शुकरवार को हमले करने के बाद इसराइली सेना ने शनिवार को भी लेबनान में खौफनाग हमले कर दक्षली बेरूत को हिला दिया इसराइल ने शनिवार को भी लेबनान में बंबारी की इस दोरान इसराइल ने बेरूत के दक्षणी उपनगर पर एक दर्जन हवाई हमले किये वही पहली बार उत्तर में फिलिस्तिनी शरणार्थी शिविर पर हमला किया गया इस्थानी मीडिया की रिपोर्ट के अनुसार लेबनानी अधिकारियों ने बताया कि कुछ हमले बहुत ज्यादा हिंसक थे एफपी की रिपोर्ट के अनुसार इसराइली दुश्मन के युद्धक विमानों ने बेरूत के दक्षणी उपनगरों पर चार हमले किये थे बेरूत में शनिवार की रात को इसराइली हमलों से पूरे शहर में हलचल मची रही पूरे शहर में लगभग 30 मिनट तक लाल और सफेद रंग की बिजली चमकती रही ये क्षेत्र हिजबुला का गड़माना जाता है इसराइली सेना ने कहा कि दक्षणी लेबनान के अंदर जमीनी अभ्यान शुरू करने के बाद से उन्होंने 400 से ज्यादा हिजबुला लड़ाकों को मार डाला है उदर लगाता जारी हवाई हमलों के बीच इसराइली सेना ने लोगों से बेरूत के दक्षणी उपनगरों को खाली करने को कहा है रॉइटर्स के रेपोर्ट के अनुसार लेबनान के अधिकारियों ने बताया है कि मारे गए हिजबुला नेता सैयद हसन नसरल्लह के संभावित उतराधिकारी हाश्रिम सफिद्दीन से ये शुकरवार से संपर्क नहीं हो पाया है रॉइटर्स के प्रत्यक्षदर्शियों ने कहा कि शनिवार तरके वेरूत के दक्षणी उपनलों में एक विस्वोट की आवाज सुनी गई और धुआ देखा गया इस हमले से पहले इस्थानी निवासियों को तुरंट इलाका खाली करने के लिए तीन अलर्ट जारी किये थे हमले के बाद शनिवार तरके हिजबुला ने कहा कि इस्थानी सेना लेबनान के दक्षणी शहर ओडाई से में घुसपैट की कोशश कर रही है जहां उसके साथ हिजबुला के लड़ाकों से जंग जारी है वहीं रक्षा विशेशग्यों का मानना है कि इसराइल को आने वाले दिनों में जब तक ये सुनिश्यत नहीं होगा कि हिजबुला की ताकत कमजूर पड़ गई है तब तक वहल लेबनान में बहुत ज्यादा अंदर घुसने से हिजबुला से जुनौति पर रही है इसराइल ने बेरूत तमिश्क राजमार्ग पर हमला करके इसे बेका वैली से कार्ट दिया है बतादे कि बेका वैली से सीरिया में जाने के लिए इसी राजमार्ग कवपियों की आ जाता है झाल थाजमार्ग